नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Bharat Live. एनडीए के अंदर जेडीयू और बीजेपी के रिश्तों की तलखियां लगातार बढ़ती जा रही हैं। इसे बताने के लिए ज़्यादा कुछ कहने की जरूरत नहीं है। हम आपको दो बयान याद दिलाना चाहेंगे। पहला बयान जेडीयू नेता श्याम बहादुर सिंह की तरफ से दिया जाता है कि ये गठबंधन ज़्यादा दिनों तक नहीं चल सकता है, हमें नीतीश कुमार को मजबूत करना है और साथ ही साथ अपने कार्यकर्ताओं से कहा था कि हमें चुनाव के लिए तैयार होना चाहिए। उस मंच पर जेडीयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा मौजूद थे, साथ ही साथ कई बड़े नेता थे, लेकिन किसी ने श्याम बहादुर सिंह के इस बयान का खंडन नहीं किया, जो बताता है कि इस तरीके से जेडीयू अब तैयार है और बीजेपी को साफ मैसेज दे चुकी है कि हमें भी ये बात पब्लिकली कहने में भी कोई दिक्कत नहीं है। उसके ठीक एक दिन बाद तारकिशोर प्रसाद, Bihar के उप मुख्यमंत्री, ये बात कहते हैं कि एनडीए के अंदर बीजेपी बड़े भाई की भूमिका में है, लेकिन सरकारी कार्यक्रमों में नहीं दिखता है। और उसके बाद आपने देखा होगा कि बीजेपी के मंत्री अपने कार्यालय से अपने कामों का गुणगान करने लगे। यानी एक दिन पहले जो है तारकिशोर प्रसाद ने कहा था कि हम सरकारी कार्यक्रमों में नहीं दिखते हैं, कहने का मतलब था कि नीतीश कुमार सारा क्रेडिट ले रहे हैं। उसके बाद उनके विधायक अपने कामों का गुणगान करने लगते हैं, सिर्फ बीजेपी के मंत्री। आप समझ सकते हैं कि जेडीयू और बीजेपी के रिश्ते किस तरफ जा रहे हैं। इसी के बाद अब एक बड़ा हमला किया है बीजेपी ने। आपको पता होगा कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, पिछले 24 घंटे में 25 नए मरीज मिले हैं। साथ ही साथ ज़्यादा खतरा इसलिए है कि कई लोग होली के पर्व में, होली के त्यौहार में महाराष्ट्र, हैदराबाद से आएंगे, जहां कोरोना कहीं ना कहीं अपना पैर फैला रहा है। तो इसलिए Bihar सरकार को डर है कि कोरोना कहीं विस्तार न कर जाए, इसलिए होली के सामूहिक मिलन समारोह को कैंसिल कर दिया। अब इसको लेकर बीजेपी आक्रामक हो गई है और बाकायदा बीजेपी विधायक हरिभूषण ठाकुर ने नीतीश कुमार को घेरा है और कहा है कि आखिर नीतीश सरकार को हिंदुओं के पर्व में ही इस तरह की बातें क्यों क्यों याद आती हैं, जब किसी और धर्म का पर्व होता है तो ये नियम क्यों नहीं लागू किए जाते। अब आप समझ सकते हैं कि धर्म के मामले को लेकर बीजेपी नीतीश कुमार पर सीधा हमलावर है और यहाँ तक कह दिया हरिभूषण ठाकुर ने, आप शब्दों पर गौर करिएगा, कि ये गृह विभाग की सोची समझी साजिश हो सकती है। गृह विभाग किसके पास है? नीतीश कुमार के पास। और आपको पता होगा गृह विभाग पर गृह विभाग पर कैसे शुरू से ही भाजपा की नज़र है। कहा भी जाता है कि अमित शाह बाकायदा इस विभाग को नीतीश कुमार से लेना चाहते थे, रात भर होटल में रुक गए थे, नीतीश कुमार के सवाल का जवाब कर रहे थे, लेकिन नहीं मिला। उसके बाद गृह विभाग को लेकर लगातार बीजेपी नीतीश कुमार पर हमलावर है, आप जानते हैं, हम बराबर खबरों के माध्यम से आपको बता रहे हैं। तो उनकी ये लाइन जो है, ये शब्द हैं कि ये गृह विभाग की सोची समझी साजिश हो सकती है, ये बताता है कि अब बीजेपी नीतीश कुमार पर हमला करने से पीछे नहीं चुकेगी। इसके साथ ही बीजेपी के प्रवक्ता मृत्युंजय झा ने भी स्पष्ट कर दिया कि आखिर दुर्गा पूजा या होली के त्यौहार में ही ऐसा क्यों होता है, जबकि किसी अन्य धर्म के त्योहारों में ऐसा नहीं होता है। यानी नीतीश सरकार जानबूझकर हिंदुओं के पर्व में खलल डालना चाहती है, यानी नीतीश कुमार को हिंदू विरोधी बता दिया। अब आप समझ सकते हैं नीतीश कुमार उनके इस बयान को कैसे लेंगे। हालांकि जेडीयू ने पलटवार किया, जेडीयू के नेता संजय सिंह ने कहा कि धर्म के नाम पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। वहीं जो विपक्षी पार्टियां हैं उनको तंज करने का मौका मिल गया। कांग्रेस एमएलसी प्रेमचंद मिश्रा ने बाकायदा कह दिया कि एक ऐसी सरकार है कि जिसके नेता ही अपनी सरकार की बात नहीं मान रहे। वहीं आरजेडी के एक एमएलसी ने कहा कि इस पर धर्म की राजनीति नहीं होनी चाहिए, कोरोना एक महामारी है। और आपको पता होगा बाकायदा प्रधानमंत्री से लेकर Bihar में अगर हम बात करें तो इस वक्त राज्यसभा सांसद पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी ने बाकायदा कहा है कि आप मास्क पहनिए, कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं, तमाम जगह तैयारियां चल रही हैं, फिर से वैक्सीनेशन जो अपने एक तरफ चल रहा है, टेस्टिंग की बात की जा रही है कि बाहर से जो लोग आएंगे फिर ऐसा ना हो कि Bihar में फिर से कोरोना फैले, तो इसको लेकर सरकार सजग है। लेकिन इस बीच बीजेपी ने जिस तरीके से नीतीश कुमार को घेरा, ये बताता है कि अब बीजेपी भी कहीं ना कहीं नीतीश कुमार पर हमला करने के लिए तैयार है। और ये स्पष्ट रूप से बताता है, आप समझ जाइए कि यहाँ से अब बीजेपी और जेडीयू के रिश्तों के बीच में तलखियाँ लगातार बढ़ेगी, कम होने का नाम नहीं लेगी। और ये किस तरफ जाएगा आप जानते हैं। पश्चिम बंगाल में चुनाव होने वाले हैं। ये भी कहा जा रहा है कि पश्चिम बंगाल में चुनाव होने के बाद हो सकता है Bihar में मध्यावधि चुनाव हो। हम इसका दावा नहीं करते, लेकिन जिस तरीके से बयान दिए जा रहे हैं खुले मंचों से, इन अलग अलग बयानों को आप अपने नज़रिए से समझिए और समझने की कोशिश करिए कि आने वाले वक्त में Bihar की राजनीति की दशा और दिशा क्या होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।